Hello students, welcome to my channel. This is Roshan Sir Maths. My dear students, FA1, FA2, FA3, FA4 ये तीनों चारों एग्जाम्स के लिए फुल मार्क्स के लिए Question Paper का एक्चुअल पैटर्न किस तरह होना चाहिए मैं अपलोड कर रहा हूँ। देखिए यहाँ पर यह है सेकंड लैंग्वेज Hindi स्टूडेंट्स के लिए, सेकंड लैंग्वेज Hindi है तो ट्वेंटी मार्क्स का आपको पेपर प्रिपेयर बनाना चाहिए और उसके मार्क्स इस तरह आपको डिवाइड करना चाहिए। यहाँ पर दिए रखा है, देखिए क्या क्या मार्क्स है। पहले यहाँ पे देखिए अनुच्छेद पढ़कर प्रश्न, ये एक पैराग्राफ दिया गया है, ये पैराग्राफ पढ़ के इसके क्वेश्चन देखना है, इसको थ्री मार्क्स आपको अलॉटमेंट करना है। इसी टाइप का पेपर अगर बनाएंगे तो आपको फुल मार्क्स मिलेंगे और अच्छी तरह आप लिख पाएंगे। यहाँ पे देखिए अभिव्यक्ति के सृजनात्मक निम्नलिखित प्रश्नों के ये तीनों क्वेश्चंस दिए गए हैं। यहाँ पे तीनों क्वेश्चंस के आपको आंसर्स आपको लिखना है, तो एक एक क्वेश्चन के आपको थ्री थ्री मार्क्स देना है, थ्री थ्री ज़ा नाइन मार्क्स होंगे। इस तरह आपको पेपर प्रिपेयर करना है। उसके बाद यहाँ पर भाषावाद मतलब यहाँ पे ग्रामर दे रखा है, यहाँ पर ये पूरा ग्रामर है, टू मार्क्स का, one marks, two marks, one marks इस तरह दे रखा है। तो इस तरीके का पेपर अगर आप बनाएंगे तो आपको कहीं पर भी मार्क्स कट करने के या मार्क्स शॉर्ट आने का चांसेस नहीं है। बहुत सारे टीचर्स भी देख रहे होंगे, टीचर्स के लिए भी बहुत बेनिफिट होगा पेपर। इस तरीके का पेपर बनाएंगे तो आपको अच्छे मार्क्स मिलेंगे, क्योंकि अगर आप ऐड करेंगे three, three, nine, twelve, thirteen, fourteen, ये पूरे फाइव मिला के तो कितने सिक्स है, पूरे मिला के ट्वेंटी मार्क्स है। ट्वेंटी को अगर आप ट्वेंटी बाई ट्वेंटी से डिवाइड करेंगे फोर, फाइव मार्क्स ही आएंगे, क्योंकि स्लिप टेस्ट फाइव मार्क्स का ही होता है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छा लगा होगा। All the best.